नमस्कार, मैं हूं sukriti roy चैटर्जी और Boldsky में आप सभी का स्वागत है। दिन की शुरुआत अक्सर लोगों की चाय से ही होती है। कामकाजी लोग अपनी थकान और स्ट्रेस मिटाने के लिए दिन में कई बार इसका सेवन भी करते हैं। वहीं कुछ लोग तो इसके बिना सुबह और शाम की कल्पना भी नहीं कर पाते। चाय पीने से हमारी बॉडी को तो बहुत लाभ मिलता है, क्योंकि इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट कई तरह से शरीर की रक्षा करता है। इसके अलावा भी इसमें कई सारे तत्व हैं जो कई तरह से शरीर को लाभ पहुंचाते हैं। वैसे तो चाय के साथ लोग ज्यादातर बिस्किट या नमकीन ही खाना पसंद करते हैं, लेकिन कभी कभार हम कई ऐसी चीजें चाय के साथ पी लेते हैं जिससे बॉडी को नुकसान पहुंचता है। चाय पीने के बाद कभी भी इस एक चीज का सेवन नहीं करना चाहिए और वो चीज है मूली। चाय पीने के बाद मूली खाने से चेहरे पर सफेद दाग होने के अलावा बाल भी सफेद होने की प्रबल संभावना लग जाती है। अगर कोई चाय के बाद हल्दी वाले दूध का सेवन कर ले तो उसे आगे चलकर जॉन्डिस की बीमारी का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए चाय के बाद हल्दी का दूध पीने से भी बचें। वहीं चाय के बाद कभी भी पानी नहीं पीना चाहिए। गर्मा गर्म चाय के बाद कभी भी तुरंत पानी का सेवन ना करें, ये आपके लिए घातक सिद्ध हो सकता है। चाय पीने के तुरंत बाद पानी पीने से हमारे नाक से खून आने लगता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।